ओके पर क्लिक करना है और टू से थ्री टाइम्स आप यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद गाइज आपने आ जाना है यहाँ पर।
देखिए आपने External Mic यहाँ पर कैसे कनेक्ट करना है, तो यहाँ पर so hi guys, welcome back to my YouTube channel. Guys आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ पीसी screen recorder की। यहाँ पर मैंने मोस्टली यूट्यूबर्स की वीडियोस देखी हैं जो कि ट्रायल वर्जन्स की बात कर रहे होते हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ जो screen recorder शेयर करने वाला हूँ वो बिल्कुल फ्री है और ओनली उसका साइज 30 एम बी है। और इंस्टॉलेशन के साथ ही साथ कुछ आपको इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊंगा कि किस तरह से आपने टूल बार को हाइड करना है और सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग कि आपने External Microphone उसके साथ कैसे अटैच करना है। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि कोई स्टेप मिस ना हो। सो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
ओके गाइज, इस screen recorder का नाम है अपावर सॉफ्ट फ्री screen recorder. इसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आपने इसको इंस्टॉल कर लेना है। इसको इंस्टॉल करने के लिए आपने सिंपल इसकी फाइल को जो आपने डाउनलोड करनी है उसको ओपन करके आपने यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है और टू से थ्री टाइम्स आप यहाँ पर नेक्स्ट नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर ये इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर मैंने ऑलरेडी जो इसको इंस्टॉल कर रखा है, यहाँ पर मैं इंस्टॉल नहीं करना। इंस्टॉल करने के बाद आपने इसको ओपन कर लेना है। ओके गाइज, ओपन करने के बाद यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है, आपने यहाँ पर देख लेनी है, अदरवाइज आपको बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। यहाँ पर ये अपडेट मांग रहा है, अगर आप इसको अपडेट करना चाहते हो तो इसका आप लेटेस्ट वर्जन भी यहाँ पर ले सकते हो। यहाँ पर मैं इसको अपडेट नहीं करना चाह रहा तो इसमें मैं क्रॉस कर लूँगा। और यहाँ पर फ्रेंड देखें हमारे पास पहला ऑप्शन है यहाँ पर स्क्रीन और वेब कैमरा। तो अगर आप screen recorder कर रहे हो तो यहाँ पर आपको स्क्रीन का ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा। और अगर आप यहाँ पर External Mic को यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पर आप माइक्रोफोन के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। और अगर आपने पीसी की यहाँ पर इंटरनल साउंड भी यहाँ पर लेनी है तो यहाँ पर आपको सिस्टम साउंड एंड माइक्रोफोन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना पड़ेगा। सो गाइस, यहाँ पर मैं जो है वो माइक्रोफोन सिंपल यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं माइक्रोफोन का ऑप्शन सेलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद गाइज आपने आ जाना है यहाँ पर, अगर फुल स्क्रीन करनी है तो यहाँ पर आपने फुल स्क्रीन के लिए इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो ये आपकी पीसी की पूरी यहाँ पर स्क्रीन को रिकॉर्ड करेगा। सो गाइज, इन ऑप्शंस के बाद आपने यहाँ पर सेटिंग में आ जाना है और यहाँ पर देखें हमारे पास कुछ शॉर्टकट्स गिवन है कि आपने रिकॉर्डिंग को स्टॉप कैसे करना है, तो आपने simply control plus F ten press करना है। और अगर आपने पॉज या रिज्यूम करनी है तो यहाँ पर कंट्रोल प्लस एफ सेवन है। और अगर आपने टूल बार जो आपको यहाँ पर रिकॉर्डिंग का टाइमर शो होता है, मिनट्स का, तो आपने उसको कैसे हाइड करना है, तो यहाँ पर आपने simply control plus alt plus E press करना है। उसके बाद आपने यहाँ पर आ जाना है रिकॉर्डिंग की टैब में। सो गाइस, यहाँ पर देखें आपको यहाँ पर शो रिकॉर्डिंग टूल बार, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। आपको यहाँ पर प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी, भाई मैं टूल बार यहाँ से कैसे रिमूव करूँ, तो आपने इसको यहाँ पर चेक मार्क अगर आपका हुआ है तो आपने इसको अनमार्क कर लेना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पर कर लेना है ओके।
ओके, अब बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग की बात कर लेते हैं कि आपने External Mic यहाँ पर कैसे कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपने डेस्कटॉप पर राइट क्लिक प्रेस करना है और यहाँ पर आपने आ जाना है डिस्प्ले सेटिंग पर।
तो गाइस यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर देखें लेफ्ट पर एक ऑप्शन अवेलेबल है साउंड का, इस पर आपने क्लिक कर लेना है। और यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन यहाँ पर राइट पर अवेलेबल है साउंड कंट्रोल पैनल, इसको ओपन कर लें। ओके, यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर हमारे पास एक टैब अवेलेबल है रिकॉर्डिंग की, इसको ओपन कर लें। सो गाइस रिकॉर्डिंग की टैब में आने के बाद अगर माइक्रोफोन पर इस तरह का एक ग्रीन चेक मार्क अवेलेबल है तो ठीक है, अदरवाइज आपने यहाँ पर राइट क्लिक प्रेस करना है और यहाँ से आपने इसको इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद गाइज आपने फर्दर इस पर नॉइस कैसे रिमूव करनी है तो माइक्रोफोन पर आप क्लिक करें और इसकी प्रॉपर्टीज़ में आ जाएं। बैकग्राउंड नॉइस रिमूव करने के यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, तो आपने इसमें आने के बाद आपने लेवल पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने माइक्रोफोन का जो है लेवल इसको आपने हंड्रेड कर लेना है।